Hello friends, welcome to computer job update. आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं एनसीईआरटी के अंदर जो है आपकी रिक्रूटमेंट आई है। ये जो रिक्रूटमेंट है ये आपकी कॉन्ट्रैक्चुअल बेस की है भाई, आप यहाँ पर देख सकते हो, ठीक है। अब आगे देखो भाई, छः तारीख को ये नोटिस पब्लिश हुआ था। लास्ट डेट मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, पंद्रह जनवरी जो है लास्ट डेट है अप्लाई करने की। लेकिन सैलरी स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है, अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली यहाँ पर अप्लाई कीजिए। सबसे पहली जो पोस्ट है वो है सीनियर कंसल्टेंट की, यानी कि टोटल नंबर ऑफ वैकेंसी जो है छः हैं, ठीक है। तो या तो पोस्ट ग्रेजुएशन की जो डिग्री आपकी साइंस के अंदर हो, statistics, maths, commerce, social science, humanity, education, psychology, computer science, ठीक है। और आपके 55% मार्क्स होने चाहिए, अगर आपके हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और पाँच साल का जो आपका एक्सपीरियंस होना चाहिए field of education, educational research, designing and development, teacher education, इसके अंदर आपका पाँच साल का एक्सपीरियंस हो और आपकी पोस्ट ग्रेजुएशन यानी कि मास्टर डिग्री हो और मास्टर डिग्री में आपके 55% मार्क्स हो, कंप्यूटर साइंस अगर आपने की हुई है तो डेफिनेटली यहाँ पर अप्लाई कीजिए। छः पोस्ट हैं भाई, साठ हज़ार रुपये आपको पर मंथ दिया जाएगा। बेस बेशक कॉन्ट्रैक्चुअल बेस की है, लेकिन आपको सैलरी स्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा मिलने वाला है, तो डेफिनेटली आप यहाँ पर अप्लाई कीजिए। डिजायरेबल के अंदर आपका B Ed, M Ed, P H D, M Phil, NET SLET qualified, profession in Hindi और English, working knowledge of computer application, ठीक है, ये डिजायरेबल है। कंपलसरी सिर्फ ये ऊपर वाली है, मतलब ये असेंशियल है, ये बहुत ज़रूरी है, इनके बिना आप अप्लाई नहीं कर सकते, ठीक है। साथ में गूगल फॉर्म का लिंक दे रखा है, ठीक है, अप्लाई करने के लिए। और ये जो इसकी जो नोटिफिकेशन है, ये जो पीडीएफ है, ये मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर दूँ, जो है सेंड कर दूंगी। आप टेलीग्राम चैनल पे इसको देख लीजिएगा, गूगल फॉर्म पे अप्लाई कर दीजिएगा, ठीक है। और साथ में ही जिन बच्चों ने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है वो कर लीजिए, चैनल के डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। तो ये डिज़ायरेबल है आपकी हैं तो आपको जो है बेनिफिट मिल जाएगा इनका। अब जो है job recruitment, senior consultant will help in monitoring, compilation and analysis of data and reports, ठीक है। आगे देखो भाई, एज जो है वो आपकी सिक्सटी फाइव ईयर्स। उसके बाद है आपकी consultant academic, total number of post है आपकी जो है twenty nine. Salary again forty five thousand अच्छी होती है वही, अगर आप अप्लाई करते हैं पैंतालीस हज़ार रुपये महीना काफ़ी सही है, ठीक है। अगेन जो है पोस्ट ग्रेजुएशन आपका जो है science, mathematics, commerce, social science, humanity, education, psychology, computer science within fifty five percent marks. वही है मास्टर डिग्री के साथ आपके फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स होने चाहिए, कंप्यूटर साइंस में आपकी मास्टर डिग्री होनी चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर जो है जो एक्सपीरियंस मांगा गया है वो दो साल का मांगा गया। अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर अप्लाई कीजिए, अच्छी खासी जॉब है, ठीक है, तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। तो आपको पता है कि मैं कंप्यूटर से रिलेटेड आपको सारी अपडेट देती हूँ, तो ये आप अगर आपका कंप्यूटर साइंस में है तो डेफिनेटली यहाँ पर अप्लाई कीजिएगा। डिजायरेबल में अगेन ये है, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है आपका project associate survey senior research associate, number of post जो है फाइव है और टोटल यहाँ पर जो सैलरी मिलेगी रेन्यूमरेशन वो आपको thirty thousand thirty thousand per month मिलेगा, ठीक है। पोस्ट ग्रेजुएशन की डिग्री होनी चाहिए, फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपका यहाँ पर होना चाहिए। अगेन जो है कंप्यूटर साइंस में आ, नहीं, इसमें आपका कंप्यूटर साइंस नहीं है अभी, तो आप प्रोजेक्ट एसोसिएट के लिए अप्लाई नहीं कर सकते, देखिए यहाँ पर कंप्यूटर साइंस नहीं मांगा। ऊपर वाले दो पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपका स्टेटिस्टिक्स, मैथ्स, कॉमर्स और इकोनॉमिक्स अगर इसके अंदर है तो आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इसमें कंप्यूटर साइंस नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट है आपका जूनियर प्रोजेक्ट फेलो, ठीक है। तो इसमें नंबर ऑफ पोस्ट है आपकी बारह, जो है आपका पच्चीस हज़ार रुपये नेट क्वालिफाइड, ठीक है। और विदाउट नेट, अगर आपका नेट क्वालिफाइड है तो पच्चीस हज़ार मिलेगा, अगर आपका नेट क्वालिफाई नहीं है तो ट्वेंटी थ्री थाउजेंड रुपीज़ आपको मिलेंगे। अगर आप विदाउट नेट हो तो डेफिनेटली यहाँ पर अप्लाई कीजिएगा। यहाँ पर कोई एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया, तो तेईस हज़ार रुपये भी अच्छा है, सिर्फ आपने मास्टर किया हुआ है और फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके कंप्यूटर साइंस से हैं, तो यहाँ पर आप अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप ऊपर वाली पोस्ट के लिए अगर आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आप इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर दीजिए। तेईस हज़ार रुपये सैलरी भी अच्छी है, जब तक आपको परमानेंट जॉब नहीं मिल जाती तब तक जो है आप कहीं और जॉब करके जो है एक्सपीरियंस ले सकते हैं, ठीक है। गूगल फॉर्म सबके साथ अटैच है, तो आपके आप यहाँ पर देख सकते हो minimum fifty five percent marks equivalent grade, fifty percent marks equivalent grade in case of S C S T, मतलब एस सी एस टी वालों के लिए पचास परसेंट और बाकी ओ बी सी और जनरल कैटेगरी वालों के लिए फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए। तो काफ़ी अच्छा है, आप बिल्कुल अप्लाई कीजिए। टोटल पोस्ट यहाँ पे बारह है, ठीक है। एज जो है वो चालीस साल है। इसके बाद है आपका office assistant, number of post एक है, पच्चीस हज़ार रुपये पर मंथ है, ग्रेजुएट किसी भी उसमें होना चाहिए और दो साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए, ठीक है। डिज़ायरेबल में good knowledge of noting and drafting letter in English and Hindi and handling desirable है, बाकी कंपल्सरी एसेंशियल आपके ऊपर है, ठीक है। Accountant graduate in any discipline और आपका जो है दो साल का एक्सपीरियंस, अगेन पच्चीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो मेन आपकी तीन वैकेंसी थी जो कंप्यूटर वाले अप्लाई कर सकते हैं। एक तो आपका जूनियर प्रोजेक्ट फेलो वाला, आप यहाँ पर अप्लाई कीजिए, ठीक है। उसमें एक्सपीरियंस भी नहीं है, अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो आप कंसल्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। ट्वेंटी नाइन पोस्ट हैं और आप सीनियर के लिए अप्लाई कर सकते हैं साठ हज़ार रुपये, पैंतालीस हज़ार रुपये और तेईस या पच्चीस हज़ार रुपये, ठीक है। तो अच्छी पोस्ट है भाई, अप्लाई कर दीजिए, ठीक है। लास्ट डेट मैं आपको बता देती हूँ पंद्रह जनवरी है। Google form link mention against in each post, हर एक पोस्ट के साथ गूगल फॉर्म लिंक है, आप अप्लाई कीजिए, ठीक है। और जो कैंडिडेट जो है शॉर्ट लिस्ट हो जाएंगे, candidate will first short listed based on the information submitted. जो भी आप गूगल फॉर्म में इन्फॉर्मेशन को सबमिट करोगे, ठीक है, उसके बाद आपको शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा। It is the sole responsibility of the candidate to submit correct information. बस uh, यही है कि आपको करेक्ट uh, करेक्ट इन्फॉर्मेशन डालनी है। Only short listed candidate will be called interview in online या face to face mode to be decided later, ठीक है। मतलब या तो आपको ऑनलाइन जो इंटरव्यू होता है अगर कोविड के केसेस ज़्यादा नहीं रहे, या फिर आपको वहाँ पर बुलाया जाएगा, फेस टू फेस आपसे इंटरव्यू लिया जाएगा, ठीक है। शॉर्ट लिस्ट करने के बाद the notice of interview will send in the email ID submitted in Google form. जो भी गूगल फॉर्म में आप ईमेल आईडी जो है सबमिट करेंगे उसी के बेस पे जो है आपको शॉर्ट लिस्ट करके उसी पे आपको मेल मिलेगा, ठीक है। तो पंद्रह तारीख लास्ट डेट है, पंद्रह तारीख से पहले आपको गूगल फॉर्म पे अप्लाई कर देना है। तो सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पर कोई फ़ीस वगैरह का नहीं है, क्योंकि अदरवाइज़ तो हज़ार रुपये ये वो बहुत सारी चीज़ें रहती हैं, तो सबसे बेस्ट है, ठीक है। यहाँ पे कोई टीए वगैरह आपको नहीं मिलेगा। Selected candidate will be required to join immediately. अगर आप सेलेक्ट हो जाते हैं तो इमीडिएटली आपको जो है ज्वाइन करना पड़ेगा, और इससे अच्छा और क्या होगा भाई, अगर आपको <laughs> इस साल नए साल में लगते ही जॉब मिल जाती है तो उससे बेस्ट कुछ भी नहीं है, ठीक है। Candidate should produce their written and और पब्लिश्ड वर्क द, तो ये पूरा है भाई, ये इस तरीके से दे रखा है, ठीक है। ये आपका एप्लीकेशन फॉर्मेट है जो आपको वहाँ पर इस तरीके से मिलेगा, ठीक है। सबसे अच्छी बात है कोई फ़ीस नहीं है, कोई फ़ीस नहीं है, इससे अच्छा कुछ नहीं होता, क्योंकि इस तरीके के जब फॉर्म्स आते हैं ना तो हज़ार रुपये, आठ सौ रुपये, बारह सौ रुपये इस तरीके से फॉर्म ले लिए जाते हैं एप्लीकेशन फॉर्म भरने के। तो आपके लिए कोई चार्ज नहीं है, डेफिनेटली अप्लाई कीजिए, शॉर्टलिस्ट होते हो तो बहुत ही अच्छी बात है, ठीक है। तो आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। फिर भी कोई डाउट है तो टेलीग्राम चैनल आपके लिए अवेलेबल है, मैं आपको ये सेंड कर दूंगी ताकि जो है आप यहाँ पर अप्लाई कर सकें। गूगल फॉर्म का लिंक यहाँ पे है, इस तरीके से मैं गूगल फॉर्म भी आपको दिखा देती हूँ, ठीक है। एक सेकेंड भाई, इस तरीके से जब आप गूगल फॉर्म पे क्लिक करेंगे तो आपको email ID, full name, father, husband, guardian name, gender, date of birth, address, permanent address, mobile number, alternative category, post graduation in degree, percentage marks, year of passing, any other educational qualification, NET qualified, ठीक है, detail of five year experience, तो आपको जो application prescribe format of copy, PG degree, PG marksheet, category certificate, any date of birth certificate, experience certificate, any other certificate support of, यहाँ पर जो है आपको ये सारी फाइल्स ऐड करनी है, ठीक है। तो ये गूगल फॉर्म है, इस तरीके से ओपन होगा। इस तरीके से इसमें कुछ ज़्यादा भारी भरकम चीज़ें भी नहीं हैं कि आपको कुछ अलग ही यहाँ पर भरना पड़े, ठीक है। तो आप इजीली जो है इसको भर सकते हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है, ठीक है। लास्ट में आपको सारी अटैचमेंट देनी है, बाकी ऊपर आपको नॉर्मल जो है यहाँ पर आपको बताना है, ठीक है। तो आई होप आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी, डिटेल से मैंने एक एक चीज़ एक्सप्लेन कर दी है। फिर भी अगर किसी बच्चे को डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, ठीक है। तो फिर मिलेंगे ऐसी नई अपडेट के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thank you.